Akshay Kumar became Elaichi Kumar. इस स्टोरी के पिछले वीडियो में हमने बात करी कि Akshay Kumar ने ये एड विमल इलायची का क्यों किया, इंस्पायर्ड कि वो इतने बड़े फिटनेस आइकॉन है। हमने एक कैंपेन भी किया जिसमें उनसे पूछा बड़े प्यार से कि ऐसा क्या रीजन है, what led you to do this. और आप में से कई लोगों ने Akshay Kumar से पूछा और उसका नतीजा ये हुआ कि देर रात दो बजे मिडनाइट उन्होंने अपने Social Media पे माफी मांगी। इस माफी को डिकोड करते हैं, जरा समझते हैं कि इस माफी में Akshay Kumar कहना क्या चाहते हैं। क्या वो एक्चुअली में सॉरी फील कर रहे हैं या फिर से ऑडियंस को मैनिपुलेट कर रहे हैं। और उसके बाद हम बात करेंगे Ajay Devgan की। Let's go. सबसे पहले तो Akshay Kumar कहते हैं I am sorry, तो ये काबिल तारीफ है, मैं बहुत माफी मांगता हूं अपने फैंस और अपने वेल विशर्स। आप लोगों का जो रिएक्शन मैंने देखा कुछ लास्ट के दिनों में Social Media पे, उससे मैं बहुत आहत हूं। ये और बात है कि मैंने कभी भी तंबाकू को ना एंडोर्स किया है, ना मैं कभी करूंगा। मैं रिस्पेक्ट करता हूं आपकी फीलिंग्स की। तो पहले तो अक्षय, अगर आपने कभी एंडोर्स नहीं किया तो ये क्या कर रहे थे आप अपने शुरुआत के दिनों में? और जब आप ये बोलते हैं आपकी फीलिंग्स की मैं कदर करता हूं कि आपको जो लगा मेरी एसोसिएशन विमल इलायची के साथ जो है उसको लेकर, तो Akshay again indirectly you saying कि आपकी एसोसिएशन तो विमल इलायची के साथ है, पर आप ये भूल रहे हैं कि it's quite clear कि जो विमल इलायची है और जो विमल पान मसाला है वो एक ही कंपनी का है। ये ब्रांड जो है वो विमल है। जब भी एक ब्रांड होता है उसके चाहे जितने भी सब प्रोडक्ट्स हों, पर जब कोई भी एडवर्टीजमेंट करी जाती है तो वो ब्रांड की रिकॉल होती है। और एक बात और बता दूं मैं, ये जो ब्रांड है उसका जो मेजॉरिटी शेयर है, जो मेजॉरिटी रेवेन्यू है वो पान मसाला से आता है। तो आप खुद सोचिए ना, अगर आप इलायची की ऐड कर रहे हैं तो उससे बिकेगा क्या? और एक और बात सोचिए, जो पान मसाला कंपनी है, जो ब्रांड है, उनकी जो मार्केटिंग टीम है, एक्चुअली में वो एडवर्टाइजमेंट किसका करना चाहती होगी, जबकि उनका रेवेन्यू शेयर मेजॉरिटी का एक एक्स ब्रांड से आ रहा है, तो वाई प्रोडक्ट क्यों बेचेगी? Because x product की ऐड करना प्रोहिबिटेड है। क्या आपको यह नहीं पता कि आपकी एसोसिएशन जस्ट इलायची के साथ नहीं है, आपकी एसोसिएशन उस ब्रांड के साथ है। तो I think indirectly you may say that your association is just elaichi, but everybody should know कि इलायची नहीं, ये ब्रांड के साथ है आपकी एसोसिएशन। आप उस ब्रांड को प्रमोट कर रहे हैं और उस ब्रांड का जो मेन प्रोडक्ट है वो इलायची नहीं है। और ये सारी बातें मैंने कई बार अपने अलग-अलग वीडियोस में कही हैं। आप playlist उन सारे वीडियोस का सरोगेट एडवर्टाइजिंग के जो पूरा उसको डिटेल करता है, उसकी जो पूरी playlist आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पहले आप उसको समझ लीजिए, because कई लोग रिएक्ट करते हैं बिना समझे कि एक्चुअली ये माजरा है क्या, नंबर्स क्या कह रहे हैं, ये डिसीजन सरोगेट एडवर्टाइजमेंट को प्रोहिबिट करने का क्यों लिया गया था। मैं बहुत ज्यादा ह्यूमिलिटी के साथ एक स्टेप पीछे लेता हूं। अब मैंने डिसाइड किया, मैं एंडोर्समेंट फी जो भी मैंने कमाऊंगा इस ब्रांड को एंडोर्स करने के बाद, वो मैं सारा एक वर्दी कॉज में लगा दूंगा। तो Akshay Kumar, मैं ये पूछना चाहता हूं कि ये एंडोर्समेंट फी है कितनी और कौन सा ये वर्दी कॉज है। अगर आप ट्रांसपेरेंट होंगे तो और बेहतर रहेगा, because damage has already been done. जो कॉन्ट्रैक्ट हमने साइन किया उसकी जो भी ड्यूरेशन है तब तक अब ब्रांड एड्स एयर करता रहेगा और वो कुछ नहीं कर सकते, पर वो आगे से बहुत केयरफुल रहेंगे, माइंडफुल रहेंगे। यहाँ सबसे पहले तो क्या ड्यूरेशन है आपकी अगेन कॉन्ट्रैक्ट की, बिकॉज आप सॉरी तो बोल रहे हैं बट आप डिटेल्स नहीं बता रहे हैं, you are not being transparent to the public. तो हमको कैसे पता कि ये छह महीने का कॉन्ट्रैक्ट है, ये तीन साल का कॉन्ट्रैक्ट है, पांच साल का है, दस साल का है, लाइफ टाइम कॉन्ट्रैक्ट है? जरा इस पर भी तो थोड़ी सी टिप्पणी दीजिए। अमिताभ बच्चन साहब ने अक्टूबर में लास्ट ईयर उन्होंने भी यही बोला था कि अब वो पैसा वापस कर रहे हैं ब्रांड को, पर आज तक उनकी एड्स आ रही है हर जगह। हमारे शहंशाह के हाथ में कमला पसंद है। तो ये जो कॉन्ट्रैक्ट होता है आपका, आप सॉरी बोल देते हैं, क्या उसके बाद ये रिस्पॉन्सिबिलिटी खत्म हो जाती है? एटलीस्ट बी ट्रांसपेरेंट कि वो कॉन्ट्रैक्ट की ड्यूरेशन क्या है। इन रिटर्न मैं हमेशा चाहूंगा कि आप मुझे अपना प्यार और अपनी ब्लेसिंग देते रहें। तो प्यार तो akshay kumar आपको मिला ही है, आप एक फिटनेस आइकन रहे हैं, आपने बड़ी बड़ी मूवीज करी हैं, बट इसका मतलब ये नहीं है। मेरा कंक्लूजन बस आपके स्टेटमेंट पे इतना है कि damage has already been done. जितने भी लोगों को कैंसर होता है, एक लाख ओरल कैंसर होते हैं, उनका सबसे बड़ा reason as per the report of the cancer institute, ये डेटा कहता है एक लाख नए ओरल कैंसर हर साल आते हैं इंडिया में, और उनका जो मेजर रीजन होता है वो टोबैको, तंबाकू च्यू करना होता है। और ऐसी एड्स का डायरेक्ट इंपैक्ट होता है, नहीं तो अगर नहीं होगा तो क्यों ये इतने करोड़ों रुपए आपको देंगे जो आप बता नहीं रहे हो कितने करोड़ आपको मिले, मैं जानना चाहूंगा। तो जहां हर किसी के बस की बात नहीं है माफी मांगना, जैसे कुछ लोगों पे मैं आऊंगा अभी आगे इस वीडियो में, वो पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। पर अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। चाहे मीडिया आपको अप्रिशिएट करे, चाहे आपके bollywood के गैंग वाले लोग आपको अप्रिशिएट करें, पर मैं जरा कुछ सटीक सवाल करता रहूंगा। शायद आप लोगों का कैलकुलेटेड मूव रहा होगा कि आप Social Media पर रेलेवेंट रहे, आपकी मूवी नहीं चल रही तो you know थोड़ा टाइम इन चीज़ों से पैसा कमा लिया जाए, या एक और पेट्रियाटिज्म वाली मूवी कर देंगे जैसे आपके दोस्त करते हैं। जब भी वो ऐड आती है उनकी कोई नई मूवी आ रही होती है, वो किसी सोशल कॉज से रिलेटेड होती है, पेट्रियाटिज्म पे रिलेटेड होती है, और उनको वापस पब्लिक सपोर्ट मिल जाता है। और अब उनकी एक नई तरकीब आई है, हाँ जी, अब मैं Ajay Devgan की बात कर रहा हूँ। उनकी एक नई तरकीब आई है कि भाई Social Media स्टार को ले लो अपनी मूवीज में और पब्लिक की रेज को खत्म कर दो। पर ऐसा होता नहीं है ना अजय जी, ये ये टाइम चेंज होता जा रहा है। मेरे ऐसे लोग कुछ टफ सवाल करने वाले हैं अब आपसे। ये जो आपने बोला अभी इस आर्टिकल में, जहां akshay kumar ने माफी मांग ली, अल्लू अर्जुन ने ठुकरा दी डील्स, आपने बोला आपके लॉजिक के हिसाब से अगर ऐड गलत है करना इस ब्रांड की तो उन प्रोडक्ट्स को बिकना ही नहीं चाहिए, आपका ये लॉजिक है, राइट? तो मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि क्या आप ये कह रहे हैं कि अगर गवर्नमेंट ने बैन नहीं किया तो इस प्रोडक्ट के कोई रिस्क नहीं है, इस प्रोडक्ट का कोई इंपैक्ट नहीं है, इस प्रोडक्ट से किसी को खतरा नहीं है, इस प्रोडक्ट से किसी की हेल्थ कॉम्प्रोमाइज नहीं हो रही? क्या आप ये बोल रहे हैं? मतलब बैन नहीं होगा, जब तक बैन होगा you are okay with this kind of risk, you okay with compromising the health of your fans who make your brand value so much कि आप करोड़ों इन ब्रांड से ले पाते हो और उन्हीं की हेल्थ आप कॉम्प्रोमाइज कर रहे हो।
आपके लॉजिक के हिसाब से तो न्यूक्लियर वेपन्स जो हैं, अगर वो बन रहे हैं, आर्म्स एंड अम्यूनिशंस कंपनीज बन रही हैं और कल को वो प्रमोट करने के लिए आपके साथ कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो आप प्रमोट करेंगे, बिकॉज आप कहेंगे कि अगर प्रमोट करना गलत है तो इनको तो बनना ही नहीं चाहिए, बन क्यों रहे हैं? क्या आप इस चीज को ऐसे जस्टिफाई करेंगे या आप अवेयरनेस फैलाना चाहेंगे, आप पीस टॉक्स करना चाहेंगे कि कैसे लड़ाई से किसी को कुछ नहीं मिलता, बस जाने जाती हैं। एंड I am sure ये मीडिया ने आपसे कभी पूछा नहीं होगा ना, इसलिए आप एरोगेंटली ये चीज बोल देते हो, because nobody will cross question you. But this time I am doing that. और जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं, अगर आपको ये क्वेश्चन में थोड़ा भी लॉजिक दिखता है, थोड़ा भी मेटल दिखता है, तो ये क्वेश्चन मेरे साथ पूछिए मिस्टर Ajay Devgan से, और इस सारे मीडिया को चैलेंज करिए कि कॉल आउट करना शुरू करें इन स्टार्स को, इनको बोलना शुरू करें they are nothing more than just Bollywood businessman, they don't deserve to be called stars. अगर कोई भी मीडिया वाले इनको स्टार या सुपरस्टार का दर्जा देता तो वहीं उनको रोको और बोलो कि no, call them Bollywood businessman unless and until somebody is acting like Mister Allu here. I think by doing that हम चेंज ला पाएंगे, बदलाव ला पाएंगे। और अगर आपको इस तरह के कैंपेन में मेरे साथ जुड़ना है तो आप इस लिंक पे रजिस्टर कर सकते हैं, आपको सारी अपडेट्स ऐसे कैंपेन्स के बारे में मिलती रहेगी। गाइस, मैं ऐसे वीडियोस लाता रहूंगा, ऐसे रिएक्शंस, ऐसे डीकोड्स, ऐसे एनालिसिस, अपने पर्सपेक्टिव्स बैक्ड अप बाय rationale लाता रहूंगा। मैं आकाश, आप देख रहे हैं peepoye, अब कुछ नहीं छुपेगा। शब्बा खैर, खुदा हाफिज, सत श्री अकाल, राम राम, शिज़म।